हेलो गाइस, यदि आप भी ms powerpoint में थ्री दिल विथ टेक्स्ट एनिमेशन इस प्रकार से करना चाहते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए है। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम pushpraj sahu है और मेरा YouTube channel educationpushpraj में आप सभी का स्वागत है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो चलिए सबसे पहले आप ms powerpoint पर क्लिक करके ms powerpoint ओपन कर लेंगे और सबसे पहले आप control plus M button press करके या फिर होम टैब में न्यू स्लाइड में जाके ब्लैंक स्लाइड पे क्लिक करके नई पेज ले आएंगे। उसके बाद आप इंसर्ट मेन्यू में जाएंगे, यहाँ से शेप में जाएंगे, फिर यहाँ से बेसिक शेप में जाने के बाद हार्ट शेप पे क्लिक कर लेंगे और स्लाइड पर ऐसे ड्रैग कर लेंगे। उसके बाद इसका कलर चेंज करने के लिए चले जाएंगे फॉर्मेट मेन्यू, यहाँ पर हम लोग शेप फिल में जाएंगे, यहाँ से कर लेंगे रेड कलर या फिर आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग भी कलर चेंज कर सकते हैं। फिर शेप आउटलाइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आउटलाइन कलर को नो आउटलाइन कर लेंगे। उसके बाद फिर चले जाएंगे शेप इफेक्ट, यहाँ से चले जाएंगे थ्री डी रोटेशन, यहाँ से पैरेलल से कर लेंगे ऑफ एक्सिस टू लेफ्ट पे क्लिक। उसके बाद फिर से शेप इफेक्ट में जाएंगे, थ्री डी रोटेशन में जाएंगे, यहाँ से चुन लेंगे थ्री डी रोटेशन ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ से फिर क्लिक कर लेंगे थ्री डी फॉर्मेट पर। थ्री डी फॉर्मेट में क्लिक कर लेने के बाद चलिए इसमें थ्री डी इफेक्ट तैयार करते हैं। यहाँ चले जाएंगे डेप्थ में, फिर यहाँ पर डेप्थ में हम लोग चाहें तो संख्या इंटर करके भी हम लोग इसमें थ्री डी इफेक्ट दे सकते हैं या फिर ऐसे आप बटन प्रेस करके भी थ्री डी इफेक्ट इसमें तैयार कर सकते हैं। तो जितना करना चाहें ऐसे थ्री डी इफेक्ट तैयार कर लेंगे। उसके बाद आप थ्री डी कलर चेंज करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करिएगा और जो कलर देना चाहते हैं उस पर आप आसानी से ऐसे क्लिक कर लेंगे, कलर चेंज हो जाता है। उसके बाद आते हैं कंटूर कलर चेंज करना चाहते हैं, मतलब ये इसका आउटलाइन कलर देना चाहते हैं तो हम लोग यहाँ से दे सकते हैं, इस प्रकार से दिखा दे रहा हूँ ऐसे। और इसकी भी साइज को आप यहाँ से कम ज़्यादा ऐसे कर सकते हैं, जो कि ये मुझे नहीं देना है, बस बतलाने के लिए मैं आप लोग को ये बताया हूँ। तो चलिए उसके बाद आ जाते हैं सरफेस पे चलते हैं और यहाँ से भी हम लोग सेटिंग समझ लेते हैं। यहाँ से इससे क्या होता है, ये देखिए थोड़ा सा इफेक्ट चेंज होता है, तो आप ऐसे चेंज कर सकते हैं यदि आपको अच्छा लगे तो, नहीं लगे तो आप नॉर्मल भी रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं बिवेल पर टॉप, यहाँ से भी हम लोग इसका थ्री डी रोटेशन थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, यदि आपको जो अच्छा लगे वो आप यहाँ से रख सकते हैं, चुन सकते हैं ऐसे। तो चलिए मैं इस बार इसे ही रहने देता हूँ। उसके बाद इसके विड्थ को भी हम यहाँ से ऐसे कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, और उसके बाद नीचे के लिए भी हम लोग ऐसे सेटिंग कर सकते हैं।
तो चलिए फिलहाल मैं इतना ही चेंजेस करता हूँ और कर लेता हूँ क्लोज। उसके बाद आप यहाँ पर नाम लिखना चाहते हैं तो माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे और यहाँ पर आ जाएंगे एडिट टेक्स्ट। अब जो लिखना चाहते हैं, जैसा कि आप अपना नाम लिखना चाहते हैं तो नाम टाइप कर लेंगे, या फिर आप आई लव माई मॉम लिखना चाहते हैं तो टाइप कर सकते हैं, या फिर मैं लिख देता हूं आई लव माई इंडिया इस प्रकार से, और इसको सिलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से ऐसे फॉन्ट साइज बड़ा कर लेंगे, या फिर आप होम टैब में जाके यहाँ से भी फॉन्ट साइज बड़ा कर सकते हैं इस प्रकार से। उसके बाद फॉन्ट भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए फ़िलहाल मैं इसको रहने देता हूँ और यहाँ से फिर फॉन्ट साइज़ पुनः मैं एडजस्ट कर लेता हूँ हार्ट के हिसाब से इस प्रकार से। उसके बाद इसमें भी चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं। टेक्स्ट में चेंजेस करने के लिए चले जाएंगे फॉर्मेट मेन्यू, यहाँ से फिर टेक्स्ट फिल कलर, यदि आपको ये कलर वाइट कलर पसंद नहीं आता है तो आप यहाँ से ऐसे चेंजेस कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं वाइट ही रहने देता हूँ और इसका आउटलाइन कलर चेंज जरूर कर देते हैं। तो चलिए जो अच्छा लगता है, जिसमें अच्छा उभर के दिखे, वो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए इसमें एनिमेशन सेट करना बस रह गया। तो एनिमेशन सेट करने के लिए हम लोग चलते हैं एनिमेशन मेन्यू, यहाँ से कस्टम एनिमेशन से ऐड इफेक्ट और यहाँ एम्फेसिस में जाएंगे और यहाँ से हम लोग कर लेंगे कंस्ट्रक्टिंग कलर। जी हाँ, ये कलर आपको यहाँ नहीं मिलता तो आप मोर इफेक्ट में जाके वो कलर सेलेक्ट कर सकते हैं या आपको जो पसंद वो एनिमेशन सेट कर सकते हैं। तो मैंने फिलहाल इसे सेट किया। उसके बाद थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं, जो स्टार्ट होता है एनिमेशन उसको विद प्रीवियस कर लेते हैं और वेरी फास्ट को थोड़ा मीडियम कर लेते हैं और थोड़ा चेंजेस कर देते हैं टाइमिंग में। तो टाइमिंग में जाएंगे और इसको रिपीट करते हैं अनटिल एंड ऑफ स्लाइड। ये एनिमेशन कब तक होता रहेगा, जब तक कि हम लोग नेक्स्ट स्लाइड नहीं लेके आएंगे तब तक। अब ये तैयार हो चुका है, इसे देखने के लिए एफ फाइव बटन प्रेस करिएगा और इस प्रकार से आपका 3D heart with text animation ready हो गया है।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप ms powerpoint पर 3D दिल विथ टेक्स्ट एनिमेशन बनाना सीख गए होंगे। यदि फिर भी आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। साथ ही इसी प्रकार के और वीडियोस देखने के लिए बने रहिए मेरे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।